हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब लोग? तो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel sunilkaushal में। दोस्तों, आज का जो आप टॉपिक देख रहे हैं, आज का टीचर डरा हुआ क्यों है? मैंने इसको डरा हुआ शब्द वर्ड का क्यों यूज़ किया, उसके बहुत सारे कारण हैं। जितने भी मेरे टीचर्स दोस्त जो टीचिंग में हैं वो भी, जो टीचिंग में नहीं हैं वो भी, पूरा वीडियो ज़रूर देखें, शायद आपको इससे कुछ फ़ायदा मिले। कोई भी शब्द आपको मेरा बुरा लगे उसके लिए पहले से ही मैं माफ़ी चाहता हूँ। दोस्तों, आज के समय में मेरे को काफ़ी साल हो गए टीचिंग लाइन में, बहुत साल मैंने काम किया, बहुत तजुर्बे मिले, बहुत सारे एक्सपीरियंसेस हुए। उन एक्सपीरियंस के आधार पर और साथ में एक दिल की तमन्ना थी कि नई यूथ के लिए, जैसे हम शुरुआत में टीचिंग प्रोफेशन में आते हैं, बच्चों को जब पढ़ाना शुरू करते हैं तो एक टीचर से माता-पिता की बहुत ज़्यादा उम्मीदें होती हैं कि ये टीचर हमारे बच्चे का कुछ करियर बना देगा, बेड़ा पार कर देगा। उस टीचर से जिस स्कूल में जॉब कर रहे हैं वो, उस पूरे मैनेजमेंट को, पूरे स्टाफ लाइक प्रिंसिपल को एक उम्मीद होती है कि हमने एक अच्छा टीचर रखा है और ये टीचर हमें अच्छे रिजल्ट देगा। एक टीचर से समाज बहुत उम्मीद रखता है कि ये जो टीचर अध्यापक होते हैं ये एक समाज में बदलाव ला सकते हैं। तो दोस्तों, टीचर एक टीचर की जो हम एक बोलते हैं ना नौकरी करते हैं, वो एक मात्र नौकरी नहीं है। आप भविष्य निर्माता हो, आप एक ऐसे इंसान हो, भगवान ने मतलब हम चाह करके भी डॉक्टर नहीं बन सकते, हम चाह चाह करके भी बिजनेस बड़े बिजनेसमैन नहीं बन सकते। क्यों? चाहत सबकी होती है, ड्रीम सबके होते हैं, लेकिन सोचा हमने कुछ और होता है, ज़िंदगी में कई बार मिलता कुछ और है। उसी तरह से हम जब ग्रेजुएशन करते हैं, कई तरह के एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं, घर वाले बहुत ज़्यादा हमें फोर्स करते हैं, अच्छी गाइड गाइड करते हैं, गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करो। लेकिन कई बार क्या होता है कि हमारे मन में एक रुझान आता है कि मुझे इस लाइन में जाना है, या तो डॉक्टर लाइन में या बिजनेस लाइन में या व्हाटएवर, बहुत सारी लाइन्स होती हैं। लेकिन बहुत सारे लोग चूज़ करते हैं मुझे टीचर बनना है। जब आप टीचर टीचिंग प्रोफेशन में आ जाते हो ना दोस्तों, तो ये सिर्फ एक नौकरी नहीं है। आप अंदर से ऊपर वाला आपको एक मतलब चॉइस, ऊपर वाले की चॉइस है ये, it's not your choice, it's a induction by the God कि you have to go into this profession. लेकिन दुर्भाग्य की बात है कि हमारे आज के समाज में जो टीचिंग प्रोफेशन है उसमें हमारे टीचर बहुत ज़्यादा खुश नहीं हैं।
या यूँ कहें उनके अंदर एक डर है। दोस्तों, ये वीडियो बनाने का जो मकसद है उसमें मेरे भी इमोशंस हैं अपने टीचर्स के लिए, मेरे भी इमोशंस हैं क्योंकि मैं टीचिंग प्रोफेशन में रहा। टीचर भविष्य निर्माता है, टीचर्स की जिम्मेदारी होती है। देखो, एक आम इंसान की तरह मैं घर बैठा हूँ, मान लो मेरे बच्चे हैं दो तीन एक, मैं उनकी जिम्मेदारी निभा रहा हूँ। हम कई बार चिढ़ जाते हैं, अगर बच्चा बोलता है मुझे पापा घर बाज़ार लेके चलो, मुझे ये करो, मुझे वो करो, हम चिढ़ भी जाते हैं। लेकिन जब अगर मैं एज ए टीचर स्कूल जा रहा हूँ, कॉलेज जा रहा हूँ, यूनिवर्सिटी जा रहा हूँ, वहाँ एक पूरी क्लास में तीस से चालीस से पचास बच्चे होते हैं। सोचो, अलग अलग तरह के दिमाग होते हैं, अलग अलग तरह के बच्चे होते हैं, अलग अलग तरह की सोच के होते हैं। कोई छोटे, मतलब किसी के इनकम सोर्स छोटा कम है, किसी का इनकम सोर्स बहुत ज़्यादा है। उसके बावजूद एक टीचर के लिए सारे इक्वल होते हैं। लेकिन उस जो घर बैठा है, जो दो बच्चे संभालने पर भी कई बार चिड़चिड़ापन आ जाता है, जब स्कूल जा रहा है चालीस चालीस बच्चों को संभाल रहा है, तो सोचो उस उस पर्सन की जो पेशेंस लेवल है कितना हाई होगा। तो वो एक पावर होती है जो ऊपर वाले ने आपको दी है, आपकी पेशेंस पावर बढ़ती चली जाती है। दूसरी बात, ये समाज, पेरेंट्स, मैनेजमेंट आपसे एक्सपेक्ट करता है कि टीचर्स, एक जो अध्यापक बन के आए हो आप, टीचर बन के आए हो, इस रोल में आए हो, बच्चों को कंट्रोल भी करना है, बच्चों को पढ़ाना भी अच्छा है, बच्चों की जो शरारतें हैं उसको बैलेंस करना है, उनको समझाना भी है। तो कितनी ज़्यादा जिम्मेदारियां आ गई एक टीचर के ऊपर। क्लासरूम डिसिप्लिन मेंटेन रखना, कंटेंट अच्छा डिलीवर करना, रिजल्ट अच्छे लाना, और उसके बावजूद इतनी चीज़ें अच्छी हो गई, हमारा वो टीचर खुद खुश नहीं है। क्यों? आज का प्रश्न है क्यों? पहला कारण, हमारे देश में टीचर दो तरह की नौकरी करता है। अब मैं नौकरी पे आ रहा हूँ। नौकरी कि घर चलाने के लिए, एक इंसान होने के नाते घर चलाने के लिए, सरवाइव करने के लिए पैसे की ज़रूरत होती है। It's a it's a exchange system, flow of money. पैसा हम कमाते हैं, घर चलाने के लिए राशन पानी वगैरह लाते हैं।
तो टीचर के पास दो ऑप्शंस हैं, या गवर्नमेंट जॉब या प्राइवेट जॉब। जो टीचर गवर्नमेंट जॉब में है तो दोस्तों अगर हज़ार टीचर हैं तो गवर्नमेंट जॉब मुश्किल से हंड्रेड होती हैं, मुश्किल से। वैसे तो मैं ज़्यादा बता रहा हूँ, लेकिन फिर भी चलो सौ होती हैं, मान के चलते हैं। नब्बे टीचर कहाँ जाते हैं? प्राइवेट जॉब्स में, प्राइवेट स्कूल्स में। उनकी एक मजबूरी बन जाती है इंटरेस्ट की बजाय। इंटरेस्ट तो होता है कि मैं टीचर हूँ, लेकिन थोड़ी मजबूरी हो जाती है। वो कैसे? हमारी जो चॉइस आती है, हम घर से बाहर तो जा नहीं सकते, दूर नहीं जा सकते। कई लोग घर से बाहर दूर भी चले जाते हैं, लेकिन जिन जो घर के पास हैं, दस स्कूल हैं गिनती के और अप्लाई करने वाले बहुत हैं, तो टीचर को एक बड़ी नॉमिनल सैलरी मिल रही है आजकल, बहुत ही नॉमिनल प्राइवेट स्कूलों में। अगर सौ स्कूल हैं, अब आप बोलोगे नहीं सर मेरी सैलरी तो पचास हज़ार है, बिल्कुल सहमत हूँ आपसे, लेकिन कई स्कूल सौ में से कोई दस स्कूल या बीस स्कूल ही होंगे, बीस परसेंट स्कूल ही होंगे जहाँ पे सैलरी बहुत अच्छी है। बाकी बाकी स्कूलों में सैलरी एक एवरेज है, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार। चलो अगर अगर वो पर्सन सिंगल है तो आजकल आम एक पर्सन का नॉर्मल खर्चा आराम से दस बारह पंद्रह हज़ार रुपये होता है, दस हज़ार तो मिनिमम होता है। मैंने खा रोटी भी खानी है, कमरा भी लेना है। तो जब उस टीचर को गवर्नमेंट जॉब नहीं मिली और वो प्राइवेट में आ चुका है, तो वो एक्सपेक्ट करता है कि मैं बढ़िया रिजल्ट दूं और मेरा अच्छा इंक्रीमेंट लगेगा। वो पूरी कोशिश करता है। टीचर टीचर है। दोस्तों मेरे इस वीडियो के ज़रिए मैं आप लोगों को एक बात ज़रूर बताना चाहता हूँ, गवर्नमेंट हो चाहे प्राइवेट हो, रिस्पेक्ट ईच अदर। टीचर की परिभाषा को नहीं बदलना है। गवर्नमेंट टीचर चाहे नब्बे हज़ार ले रहा है और प्राइवेट टीचर चाहे दस हज़ार ले रहा है, लेकिन आपस में ऐसे नहीं करनी है। वो गवर्नमेंट दे रही है उनको पैसा, वो गवर्नमेंट जॉब में है, लेकिन भावनाएं तो दोनों की बराबर है ना, अध्यापक की। अब मैं उस मुद्दे पे आ रहा हूँ कि टीचर डरा हुआ क्यों है। आप सोच रहे होंगे सर लेक्चर देते चले जा रहे हैं, लेकिन बात नहीं समझ आ रही कि डरा हुआ क्यों है। दोस्तों जब ये टीचर स्कूल में जो फ्रेश है, जिन्होंने अभी भी बीएड किया, उनकी बाईस तेईस चौबीस साल उम्र होगी, लेकिन कई लोग ऐसे भी हैं जिनकी एज पैंतीस साल है, पिछले छः छः साल से काम कर रहे हैं, आठ साल से काम कर रहे हैं, मैरिड हैं, बच्चे हैं, परिवार है, सैलरी पंद्रह हज़ार बीस हज़ार मिल रही है। तो आज की महंगाई के दौर में पंद्रह से बीस हज़ार रुपये में पूरे परिवार का खर्चा, या बोलें कि मियाँ बीबी और दो बच्चे भी हैं, नहीं हो पाता।
उस स्कूल में अगर वो टीचर काम कर रहा है तो टीचर मजबूरी में काम करता है, यहाँ से नहीं, कई बार। कई बार रिजल्ट अच्छा ना आने के कारण टीचर डर जाता है क्या है अब मेरी नौकरी गई, एक डर बैठ जाता है। कभी कोई गलती हो गई, किसी बच्चे को चांटा ही लग गया और आपको प्रिंसिपल ने बुला लिया, तो आपको धक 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 लगी रहती है। डर होता है कि क्यों बुलाया होगा, क्या हुआ होगा मेरे से ऐसा, ऐसी क्या गलती कर दी होगी मैंने, क्यों बुलाया होगा। आपका माइंड, आपका दिल, दिमाग डर एकदम से मतलब वाइब्रेट करता है कि नेगेटिविटी के साथ, है ना? होता है कि नहीं होता है? कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के बताना दोस्तों। मैं दिल से ही वीडियो बना रहा हूँ आप लोगों के लिए। ये भावनाएं हैं जो मैं आपके सामने व्यक्त कर रहा हूँ कि एक टीचर तब ऐसे सोचता है। तीसरा पॉइंट, पहला मैंने बोला ना, रिजल्ट खराब अगर गलती से आ गया तो बस मन में पहले ही हम बैठ, मन में आ जाती है बात, अब तो गई जॉब, या इंक्रीमेंट नहीं लगेगा। दूसरा, कभी प्रिंसिपल बोल देते हैं, आपको, आपको मैसेज आता है कि आपको प्रिंसिपल मैम ने, सर ने बुलाया है, दिल दिमाग एकदम से फ्लक्चुएट करता है, क्यों बुलाया होगा। तीसरा, गलती से किसी को चांटा लगा दिया बच्चे को और किसी टीचर ने दूसरे ने बोल दिया, अरे भाई कॉर्पोरल पनिशमेंट तो बैन है, तूने तो गलती कर दी, तेरे को तो पेरेंट्स सब आएंगे, बवाल मचाएंगे। हम घर जाते हैं, टीचर घर जाता है, पूरा दिन पूरी रात नहीं सो पाता, डर, उसके अंदर डर पैदा हो जाता है। दोस्तों मेरा एक प्रश्न है, अगर टीचर ही डरा हुआ, हम टीचर के मन में ही डर पैदा कर देंगे, how we can expect, हम कैसे ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि एक टीचर क्लास को भी पूरा डिसिप्लिन में रखे, अपने आप को भी पूरा मेंटेन रखे, पूरा जो पढ़ा रहा है वो भी बिल्कुल सॉलिड होना चाहिए और रिजल्ट भी हंड्रेड परसेंट आने चाहिए। कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं? उस टीचर की जगह आप खुद काम करके देखिए, चारों के चारों। जब काम करोगे आपको खुद समझ आएगी। मैं कोई भी मेरा शब्द आपको बुरा लग रहा हो, मैं आपसे पहले माफ़ी मांग रहा हूँ, ठीक है। इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा अपने सब दोस्तों के बीच में। अभी वीडियो ख़त्म नहीं हुआ, अभी कुछ और चीज़ें मैं आपको बताना चाहता हूँ।
दोस्तों, हमारे देश में या पूरी ग्लोबल बेसिस पे बहुत बदलाव आए हैं एजुकेशन फील्ड में, एजुकेशन सेक्टर में बहुत बदलाव आए हैं। कोविड के बाद मेरा वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, आप बोर भी हो रहे होंगे, लेकिन क्या करें, मेरे मन में आई तो मैं आपसे बातें शेयर करना चाहता हूँ। कोरोना से लेकर के अब तक इन तीन, साढ़े तीन सालों में मैंने जितना स्टडी किया एजुकेशन को, एजुकेशन सिस्टम को, एजुकेशनल ट्रांसफॉर्मेशंस को, टीचिंग फ्रेटर्निटीज़ को, प्रिंसिपल्स को, स्कूल्स को, बहुत बदलाव आ गया। पहला बदलाव, हमारे सीबीएसई हो, चाहे आईसीएसई हो, चाहे स्टेट बोर्ड हो, कोरोना के बाद हर माता-पिता की, हर स्कूल की उम्मीदें बढ़ गई। किससे? टीचर से। लेकिन उसका उल्टा टीचर के लिए चैलेंजेस बढ़ गए। कैसे? बच्चे अब मोबाइल के एडिक्टेड हो चुके हैं। तो उस चैलेंज को कौन एक्सेप्ट कर रहा है? टीचर, ना कि मैनेजमेंट। टीचर्स को उस बच्चे को इतना ज़्यादा मोटिवेट करना है कि वो बच्चा अच्छे अंक ला सके, अच्छी पढ़ाई कर सके। बच्चों को अब कॉर्पोरल पनिशमेंट बैन है, नहीं कुछ बोल सकते। तो मेरा एक सवाल है, अगर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा मेरे को, अगर आप, अगर मेरी बातों से सहमत होंगे तो। जैसे बच्चों का पूरा ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है दोस्तों, क्या टीचर का भी पूरा ख्याल रखना ज़रूरी नहीं है? मेरी तो ये सोच है कि जब हम बच्चों के लिए कॉर्पोरल पनिशमेंट भी, मैं, मैं उसकी फेवर में नहीं हूँ कि बच्चों को चांटा टच करना नहीं चाहिए, it's in POCSO. मैं बाकी टीचर्स भी अगर मेरा वीडियो देख रहे हैं, बच्चे को टच नहीं करना चाहिए, बच्चे से गैप रखो, ठीक है। उस पर मैं वीडियो अलग से बनाऊंगा, किस तरह, किस तरह की आप एक्सपेक्ट करते हो मेरे से वीडियोस, मैसेजेस, वो मैं आप लोगों को ज़रूर बना के बताऊंगा। आज का जो टॉपिक था, टीचर डरा हुआ क्यों है, टीचर डरा हुआ क्यों है। तो जब बच्चों को ना कॉर्पोरल पनिशमेंट बैन है, अब बच्चों को हम ऐसे डांट नहीं सकते हैं, वैसे भी बच्चे बहुत सेंसिटिव होते हैं, लेकिन जिम्मेदारी किसकी बन जाती है? सारी की सारी टीचर की बन जाती है। उसी तरह से मैं ये कहना चाहता हूँ, टीचर भी कभी बच्चा था। दस साल पहले, वो उनकी, अगर उनकी उम्र अभी पच्चीस साल है तो वो पंद्रह साल का था। तो दस साल क्या, अब तो बारह पंद्रह साल हो गए कॉर्पोरल पनिशमेंट को बैन हुए, तो वो भी उस दौर से निकले हैं कि उन्होंने कभी शायद चांटे नहीं खाए होंगे शायद।
है ना? तो जैसे ही वो स्कूल में टीचर बन के आए हैं तो उनकी वो जो बहुत सेंसिटिव हैं टीचर्स आज का, उसको अगर हम प्यार मोहब्बत से गाइड करके, मोटिवेट करके, जो जो भी चेंजेस आ रही हैं सीबीएसई की, उसको बड़े मोटिवेट करके समझाएँ, बताएँ, सपोर्ट करें, नंबर एक, मोटिवेट करें, तो टीचर खुश होकर काम करेगा, उसका डर धीरे धीरे खत्म होगा। And this is the responsibility of the principal, sorry to say. अगर हम अपने अपना परिवार समझ करके, अप, अपने परिवार का हिस्सा समझ करके उस टीचर को मान के चलेंगे कि ये हमारे परिवार का हिस्सा है, ये हमारा परिवार है, ये स्कूल हमारा परिवार है, ये बच्चे हमारे परिवार हैं, और उस परिवार में अगर कुछ परिवार को चलाने वाले कुछ लोग हैं वो है टीचर्स, और हेड कौन है? प्रिंसिपल, है ना? तो ये सोच के साथ हमें टीचर्स को अपने साथ रखना चाहिए आजकल के समाज, आजकल के सोसाइटी के अनुसार, आजकल के डिफरेंट रूल्स एंड रेगुलेशंस के अनुसार। टीचर्स का जितना ख्याल रखेंगे हम स्कूल में, जितना उसको मतलब ख्याल रखने का मतलब ये नहीं है कि उनको समोसे, लड्डू, चाय वाय पिलाओ। मेरे ख्याल से टी पार्टी भी होनी चाहिए कभी-कभी। हम पेरेंट ओरिएंटेशन प्रोग्राम की कई बार बात करते हैं कि एक टी पार्टी रखते हैं पेरेंट्स के लिए, टीचर्स के लिए भी रखनी चाहिए। मैं तो बोलता हूँ महीने में दो बार होनी चाहिए, ताकि टीचर्स आपस में उस दिन गप्पे मारें, बैठें, प्रिंसिपल मैम या सर भी उनके बीच में हों, मैनेजमेंट भी बैठे, एक एक इसको इसको बोलते हैं एक रिलैक्स मोड में आ जाना चाहिए टीचर्स। मैं आपको दावे के साथ बोलता हूँ, टीचर्स पूरी जान लगा देंगे रिजल्ट निकालने में, क्योंकि टीचर्स को मोटिवेशन मिलने की ज़रूरत है, शाबाशी, ऐसे थप थप थपथपाई मिलने की ज़रूरत है ज़रूरत है। एक बार आपने पीठ थपथपा दी ना कि बहुत बढ़िया काम कर रहे हो, टेंशन मत लो, कोई बात नहीं। टीचर बाहर जाके बोलेगा मेरे प्रिंसिपल मेरी प्रिंसिपल बहुत अच्छी है, मेरा मैनेजमेंट बहुत अच्छा है, लेकिन उसके अंदर एक अलग तरह की रिफ्लेक्शन, ट्रांसफॉर्मेशन आ जाएगी। I will do something better for the school, for the children, for the society. ये है टीचर। अपने आप टीचर एक खुद मोटिवेटर है, बट उसको भी मोटिवेशन की जरूरत है दोस्तों। अगर मैं कुछ गलत बोल रहा हूं माफ कीजिएगा। तो इसलिए स्कूल में एक या दो टी पार्टी जरूरी है। स्कूल में एक सीबीएसई की ट्रेनिंग चल रही है, कोई शक नहीं है, सीबीएसई अपनी तरफ से कोशिश कर रहा है, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के अकॉर्डिंगली सब कुछ चल रहा है, लेकिन स्कूल में एक्सटर्नली, चाहे वो प्रिंसिपल हैं, चाहे वो कोई एक्सटर्नल मोटिवेटर हैं, उनके ज़रिए भी टीचर्स को इस तरह से मोटिवेशन मिलनी चाहिए, ताकि टीचर कुछ ना कुछ अलग से अलग माहौल में सीखे। तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ आपको दोस्तों, मेरे सब स्कूल से हाथ जोड़ के विनती है, जब एक बिल्डिंग बनाने में हम काफ़ी पैसा लगाते हैं, क्योंकि आजकल अफिलिएशन लेनी हो ना एक सीबीएसई की, उसमें लाखों रुपए लग जाता है।
तो सी बी एस ई के एफिलिएशन लेने से पहले हम क्या बना लेते हैं? ज़मीन लेते हैं, पैसा लग रहा है, बिल्डिंग बन रही है, उस पर हम अच्छे अच्छे मार्बल, अच्छे रूम्स, अच्छे टेबल, हर चीज़ लगा रहे हैं। अब दुकानदार को बोलोगे भैया ये कितने का मटेरियल है, वो बोलेगा कि ये तो हज़ार रुपये का है। आप बोल सकते हो कि भैया ये पाँच सौ का दे दे। आप सस्ते वाला या बेकार वाला मटेरियल लगवाओगे बिल्डिंग के दौरान, जितने पैसे मांगोगे दोगे। बिल्डिंग भी बन गई, ज़मीन भी ले ली, बिल्डिंग भी बन गई। अब आप बारी आती है एडवर्टीज़मेंट की, एडवर्टीज़मेंट भी कर दी, लेकिन अब वो जो पूरा ढांचा तैयार हो गया है उसमें चाहिए दो लोग, बच्चे और teachers. That is a school. लेकिन वो कंप्लीट स्कूल किससे बनता है? बच्चों से और टीचर से। चलो बच्चे भी आगे डिसाइड कर ली कितनी फ़ीस हम लेंगे। दोस्तों आपने शुरू में ज़मीन ली, बिल्डिंग तैयार करी, उसमें इतना पैसा लग गया, मेरे हिसाब से हिसाब से करोड़ों लग जाता है आज की डेट में। एक मकान बनाने में पच्चीस तीस लाख रुपए खर्च हो जाता है। तो एक स्कूल में दस पंद्रह कमरे बनाने हैं, लैंड लेनी है, दो तीन करोड़ रुपए नॉर्मल है। तो उस स्कूल को चलाने का सबसे बड़ा जिम्मा किसका होता है? टीचर का। तो टीचर को अच्छी सैलरी दो, ऐसी सैलरी दो आप लॉस में नहीं जाएंगे। कई बार मैं कई बहुत सारे स्कूलों से, सॉरी मैं सब स्कूल वालों से माफ़ी चाहता हूँ, कई बार मेरे स्कूल वालों से बात होती है, बोलते हैं हमारा बजट नहीं है। मैं कहता हूँ भाई आपका बजट तब नहीं क्यों नहीं देखा, आप ज़मीन जब ली थी तभी तो लोन लिया, बिल्डिंग बनाई। अगर आपके स्कूल में अच्छे टीचर नहीं आएंगे या टीचर को अच्छी सैलरी नहीं देंगे, वो छोड़ छोड़ के चले जाएंगे, तो कैसे चलेगा आपका स्कूल? सोसाइटी में क्या नाम जाएगा, यहाँ तो टीचर टिकते नहीं है। तो मेरी उनसे भी अपील है कि टीचर की सैलरी एक इतनी रिस्पेक्टेबल तो हो कि वो खुशी खुशी अपना सर्वाइव भी कर सके। मैं खुद कह रहा हूँ, अगर एक आम बैचलर को बोला जाए कि कमरा ले ले भाई, कमरा सॉरी कमरा ले लो भैया और साथ में रोटी पानी आपका, पंद्रह हज़ार खर्चा है। उसने अपने घर परिवार के लिए नौकरी कर रहा है, दस पंद्रह हज़ार रुपये घर ही भेजना है, तीस हज़ार हो गया। तो तीस हज़ार से शुरुआत कम से कम होनी चाहिए और जितना six pay commission seventh pay commission है, चालीस पचास साठ, उतनी सैलरी ज़रूर मिलनी चाहिए टीचर्स को, ताकि टीचर खुश होके काम करे, डर के नहीं। तो आज का जो वीडियो था मेरे सभी टीचर्स के लिए था, मेरे सब दोस्तों के लिए था, और ये मेरी भावनाएं थी जो मैंने आज व्यक्त की। इसलिए मेरी अपील अब टीचर से है लास्ट में। दोस्तों अगर आपने शुरुआत की है करियर की, पहले साल को इंटर्नशिप की तरह लो, पूरा जान लगा दो सीखने में, बच्चों को पढ़ाने में तो लगाओगे ही, पूरा पूरी तरह से जूझ के काम करो, कंटेंट अच्छे तरीके से तैयार करो, अच्छे तरीके से डिलीवर करो, डरना नहीं है।
स्कूल पूरा सपोर्ट करता है उन टीचर्स को जो बिंदास काम करते हैं। और अगर कोई छोटी मोटी गलती हो भी जाती है, प्रिंसिपल ने बुला भी लिया, घबराना नहीं है। कोई आपको जेल की सज़ा थोड़ी हो जाएगी, डांट मिल जाएगी किसी गलती के लिए, डरना नहीं है, धक धक नहीं होने देनी है, ठीक है। तीसरा, सैलरी। स्कूल अभी शुरुआत है और आप उसमें काम करना ही चाहते हो तो एक बजट सैलरी बता सकते हो, लेकिन स्कूल काफ़ी अच्छा है और आपको कम सैलरी दे रहा है, मत ज्वाइन करो फिर। लेकिन अगर आपको लगता है नहीं ये अच्छा स्कूल है, मेरी शुरुआत अच्छी हो सकती है, मैं कम सैलरी से ज्वाइन करने को रेडी हूँ, तो निधड़क होके अंदर जाओ, लेकिन फिर काम के प्रति पूरी तरह से ईमानदार हो जाओ। ये नहीं सोचना है कि साल बाद मेरा रिजल्ट अच्छा आएगा तो मेरा इंक्रीमेंट अच्छा होगा, पक्का अच्छा होगा। आप बस ये सोच के चलो, बस अब मैं टीचर हूँ, बच्चों को अच्छा पढ़ाऊंगा। दोस्तों मैं गारंटी के साथ बोलता हूँ, जितना दिल से पढ़ाओगे ना, जितना बिंदास निडर होके पढ़ाओगे ना, आपकी पर्सनैलिटी, आपका पर्सनैलिटी उभरेगी, डर खत्म होगा, एक्सपोजर आएगा, आप पब्लिक स्पीकर बन जाओगे, बातचीत करने का आपका जो नज़रिया है वो खुल जाएगा। और जब अगले स्कूलों में, बड़े स्कूलों में आप इंटरव्यू के लिए कभी जाओगे तो आपके मन में जो दिल और दिमाग में डर है ना, बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। इसलिए टीचर से पहली अपील, बिल्कुल निश्चिंत होकर के काम करो। अब ये मत सोचो मेरी सैलरी कम है कि ज़्यादा है, जितने में भी अगर आप हाँ कर रही हो, आपको ज़्यादा चाहिए, सब्र करो, उस हिसाब से स्कूल ढूंढो। स्कूल से मेरी अपील है, प्लीज़ स्कूल बच, अपने बच्चों के साथ साथ टीचर्स का पूरा ध्यान रखो। टीचर्स आपके लिए पूरा तीन सौ पैंसठ दिन काम करते हैं, मतलब पूरा साल काम करते हैं, तो प्लीज़ उनका भी आप पूरा ख्याल रखिए। और तीसरा, मेरी कोई भी बात बुरी लगी हो उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। वीडियो लंबा था, लेकिन ये भावनाएं थी जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की। अच्छी लगी हो तो अपने बाकी टीचर दोस्तों के साथ वीडियो के लिंक को शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अच्छा लगा हो वीडियो तो लाइक ज़रूर करें। नमस्कार, मेरी तरफ से आप सबको ढेर सारी शुभकामनाएं। Thank you very much.